Preityप्रेरणा के चैनल से हमें ये पता चला कि शैम्पू का मतलब सिर्फ झाग नहीं होता। हमें ये भी पता चला कि फेस वॉश हर बार स्लिपरी नहीं होते। Dry face wash could be the magic that your skin is waiting for. विश्वास ना आए तो इन दोनों ही वीडियो को जाकर डेफिनेटली चेकआउट कीजिए कि क्या मैजिक ये दोनों वीडियोस कर रही हैं। आज के वीडियो भी आप लोगों के लिए एक डिस्कवरी होने वाली है रिलेटेड टू योर मॉइस्चराइजर। जी हाँ, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक DIY moisturizer शेयर कर रही हूँ जो कि आपकी स्किन के लिए गजब के रिजल्ट्स दे सकता है। जी हाँ, आज मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। So let's check out what needs to be done. Hello to my beautiful people out there, a very warm welcome to the channel. I hope you all are doing wonderfully great. अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम है Preityप्रेरणा एंड यहाँ पर we are a beautiful family of almost 1 million people who are celebrating self love. पूरे परिवार की तरफ से मैं आपको आमंत्रित करना चाहूंगी कि आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनिए। इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा तामझाम नहीं करना। नीचे एक रेड कलर का SUBSCRIBE BUTTON है, आपको उसे क्लिक करना है। उसकी बगल में एक बेल आइकन है, उसको भी क्लिक करना है, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ मेरा पूरा परिवार यहाँ पर होता है and we would love to have you as well. आज के वीडियो में एज स्टेटेड मैं आप लोगों के साथ एक do it yourself moisturizer share कर रही हूँ जो कि आपकी स्किन के लिए कमाल के बेनिफिट्स दे सकता है, चाहे आपका स्किन टाइप कुछ भी क्यों ना हो। यानी कि अगर आपकी स्किन टाइप ऑयली है, ड्राई है, कॉम्बिनेशन है, सेंसिटिव है, तो भी आप इस क्रीम का इस्तेमाल अपने लिए कर सकते हैं। मॉइस्चराइजर शेयर कर रही हूं जिसकी सूरत भले ही आपके मार्केट बेस्ड मॉइस्चराइजर से मैच नहीं करती, लेकिन इसकी सीरत आपके महंगे से महंगे मॉइस्चराइजर से बेहतर है और आपको आपकी स्किन से प्यार करवा सकता है। I am super excited to share this moisturizer with all of you and मेरे परिवार को मुझे बोलने की आवश्यकता ना हो, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं, भूल जा रहे हैं आजकल। So please do not forget and like the button, मतलब हिट द like button. मैं जल्दी से इसका प्रिपरेशन आप लोगों के साथ शुरू कर रही हूं और प्रिपरेशन के दौरान ही मैं आपको इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताती रहूंगी। सबसे पहले आपको एक पैन गरम करना है और इसमें आपको लेना है एक कप पानी। जैसे ही पानी में बॉईल आ जाए इसमें आपको लेना है half a teaspoon of flax seeds. देखिए फ्लैक्स सीड्स का कमाल आप अपने बालों के लिए देख चुके हैं, स्किन केयर सीरीज में अपनी स्किन के लिए देख चुके हैं, लेकिन जब अब हम इसका इन्फ्यूजन आपके मॉइस्चराइजर में कर रहे हैं तो इसका जो मैजिक निकल के बाहर आएगा, you are going to be amazed. And इसमें आपको लेना है हाफ अ टी स्पून ऑफ मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। फेनुग्रीक सीड्स का भी आप जो पोटेंसी है वो स्किन केयर सीरीज में अपने लिए देख चुके हैं। यहाँ पर आपको half a teaspoon of fenugreek seeds लेना है। मैंने इसको हल्का सा ग्राउंड कर लिया है, पीस लिया है ताकि ये जल्दी से इन्फ्यूज हो जाए और इसको भी मैंने इसी पैन में ले लिया है। Now you have boiling water, half a teaspoon of flax seeds and half a teaspoon of fenugreek seeds. इनको आप अच्छे से बॉईल होने दीजिए। व्हाट इज हैपनिंग, जो जेल फॉर्मेशन हो रहा है उसमें फेनुग्रीक अपनी ब्यूटीफुल प्रॉपर्टीज रिलीज कर रहा है। You all got that right? इसके बाद इसमें आपको लेना है अगर आपके पास फ्रेश रोज पेटल्स हैं तो आप वो ले सकते हैं, क्योंकि मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने ड्राइड रोज पेटल्स ली हैं। प्लीज़ मेक श्योर कि कुछ और इसमें ना हो, हमें सिर्फ पेटल्स का इस्तेमाल करना है। So just a handful of rose petals मैंने इसमें ले लिया है। इसको अच्छे से स्टर कर लीजिए। अब आप देखिए इस जेल में है फेनुग्रीक सीड्स और इसमें है रोज। दोनों के दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है आपके ओपन पोर्स के लिए और आपकी स्किन पर वो ग्लो प्रोवाइड करने के लिए। जैसे ही आपको दिखे कि जो रोज पेटल्स हैं वो अच्छे से you know बिल्कुल लहरा चुकी हैं आपके जेल में, आप इसको गरम-गरम ही छान लीजिए और एक बोल में ले लीजिए। जैसे ही बोल में आपके पास जेल आ जाए आप इसको ठंडा होने दीजिए, क्योंकि हमने एक कप लिया था तो बहुत थोड़ा सा ही बनेगा। Don't be you know just amazed कि ये क्या हुआ, बहुत थोड़ा सा बना है, थोड़ा सा ही बनेगा। ये जो लेफ्ट ओवर है इसको वेस्ट मत कीजिए, आप इसको ग्राइंड करके इसमें या तो आप चावल का आटा मिला सकते हैं या बेसन मिला सकते हैं and use it as scrub. ये बहुत ही गजब का स्क्रब है, आप इसको बॉडी स्क्रब की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली फाइन। इस जेल को आप ठंडा होने देंगे एंड इसके बाद अब आप इसमें इन्फ्यूजन शुरू करेंगे। इन्फ्यूजन करने के लिए सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए वो है विटामिन ई ऑयल। देखिए ये जो विटामिन ई ऑयल मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ वो कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में है and I am really positive about it. शायद आप जल्दी ही इसको रिव्यू रविवार में देखें। अ, बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं अबाउट रिव्यू रविवार। I am on it guys, मैं बहुत सारी चीज़ें ट्राई कर रही हूँ और जैसे ही मैं किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए बहुत पॉजिटिव या बहुत नेगेटिव होंगी, I will be there with the review for sure. Uh, but as of now I am just trying all, all these things and I'll be there, so stay tuned. यहाँ पर मैं ले रही हूँ half teaspoon of vitamin E oil. अगर कैप्सूल्स हैं तो आप तीन से चार कैप्सूल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। देखिए विटामिन ई ऑयल का इस्तेमाल यहाँ पर प्रिजर्वेशन के लिए हो रहा है। मैंने जो केसर वाली वीडियो आप लोगों के साथ शेयर की थी, केसर क्रीम, बिलीव मी, मैंने आपको वहां पर ड्यूरेशन दिया था कि दो से तीन हफ्ते के लिए आप उसको स्टोर कर सकते हैं, बट वो क्रीम को आज दो महीने हो गए, मैं अभी भी इस्तेमाल कर रही हूँ एंड इट इज परफेक्ट। मैंने रेफ्रिजरेट भी नहीं किया। So you can make out, मैं आपको छोटा ब्रैकेट देती हूँ फॉर द प्रिजर्वेशन पर्पस, ताकि आप छोटे-छोटे बैचेस बनाएं और जल्दी से यूज कर लें, क्योंकि इनकी लाइफ काफी ज्यादा हो जाती है। हम ये जो प्रिजर्वेटिव्स यूज कर रहे हैं, vitamin E is a preservative and इतना गजब का प्रिजर्वेटिव कि जब आप इसको अपनी स्किन पर यूज करते हैं, मैंने आपको बताया विटामिन ई आपकी स्किन का पार्ट है और जैसे आप टॉपिकली अप्लाई करते हैं आपकी स्किन you know एकदम से रेजुविनेट हो जाती है, खुश हो जाती है। नेक्स्ट जो आपको इसमें इन्फ्यूज करना है वो है वन टीस्पून ऑफ गुलाब जल। देखिए अगर आप डिस्टिल्ड गुलाब जल का इस्तेमाल कर सके तो नथिंग लाइक इट, अदरवाइज जो आपके पास अवेलेबल है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वन टीस्पून ऑफ गुलाब जल इस चीज को काफी ज्यादा थिन कर देगा। अगर आपको बहुत थिन नहीं चाहिए तो आप गुलाब जल की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। एंड इसके बाद आपको लेना है the entire the you know the real base and that's your aloe vera gel. मैं जिन जिन चीज़ों के लिए कंफर्टेबल हूँ, यहाँ जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने बोले हैं उन सबके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। You can absolutely try it for yourself. यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ से दो टीस्पून जो होते हैं आप एलोवेरा जेल ले सकते हैं। इस क्वांटिटी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। मैंने जिस तरह से प्रिपेयर किया है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके बाद आप इसको अच्छे से स्टर करेंगे। देखिए जब आप इसको स्टर करेंगे ना तो अगर आप मैन्युअली कर रहे हैं तो इतना ज़्यादा अच्छे से मिक्स नहीं होगा, लेकिन अगर आप इसको हैंड ब्लेंडर या फिर you know किसी ब्लेंडर से कर देते हैं तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। मैं आपको यहाँ दिखा रही होंगी क्या बेहतरीन वे में ये ब्लेंड हुआ था। कंप्लीटली you know एक बहुत खूबसूरत सा कंसंट्रेशन मुझे मिल गया था ब्लेंड करने से। ग्रेजुअली मैंने इसको ब्लेंड किया बारी बारी थोड़ा थोड़ा करके, and it turn out really really nice. बहुत ही प्यारा सा मॉइस्चराइजर ये बना। एंड इसके बाद आप इसको एक पंप बॉटल में प्रेफरेबली स्टोर कर लें, क्योंकि ये काफ़ी लिक्विड ही है। मैंने कहा ना आपसे काफ़ी लिक्विड ही होगा, लेकिन इसका काम गजब। I have it here, मैं लेकर आई हुई हूँ, आप ये देखिए। मैंने इसको ऐसे पंप बॉटल में सिक्योर किया है एंड ऐसे मैं इसको ले लेती हूँ। बहुत थोड़ा सा लगता है, अभी तो मैंने ज़्यादा ले लिया है, बट आप देखिए ये ऐसा है, you see, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। एंड मैं यहाँ आपको दिखा रही होंगी, मैंने आज मॉर्निंग में इसका ही एप्लीकेशन, आज मॉर्निंग में क्या है, आजकल रोज़ जब से बना है उस दिन से रोज़ इसी का इस्तेमाल हो रहा है, पूरा खानदान यही यूज़ कर रहा है and everybody is really happy and we are using it you know face पर, नेक, बॉडी पे पूरी तरह से हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। एंड खुशबू तो पूछिए ही मत, आप इतनी you know fragrant वाली क्रीम्स जो लेते हैं, बहुत प्यारी खुशबू है, बहुत ही प्यारी खुशबू है। एंड uh, हमने केसर वाली क्रीम बनाई थी, उसमें भी खुशबू थी, एंड DIY moisturizer तो बहुत ही प्यारी खुशबू थी, है ना। तो ये भी बहुत प्यारा बना है घर पे एंड बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। ये देखिए कंप्लीटली गॉन, कोई परेशानी नहीं है। एंड uh, शुरू में जब आप इसको लगा लेंगे ना तो हल्का सा स्टिकी फील होता है, है ना, हल्का सा। लेकिन जब आप इसको रहने देंगे for some time, give it some time to get absorbed in the skin, and फिर आप इसको छोड़ देंगे तो कंप्लीटली इतनी सॉफ्ट स्किन फील होगी ना कि मतलब मैं वर्ड्स में तो नहीं डिस्क्राइब कर सकती, आपको प्रिपेयर ही करना पड़ेगा कि इसको लगाने का जो एक्सपीरियंस है ना, my entire family so happy कि भैया ये तो मैजिक बना दिया है लिटरली, बिल्कुल सॉफ्टन। जब आप टाइम देंगे, मतलब कहने का मतलब आप समझ रहे हैं कि लगा के इमीडिएट बाहर नहीं जा सकते, you have to wait, get it absorbed अच्छे से, फिर उसके बाद आपको इसके ऊपर सनस्क्रीन लगाना है, आप सनस्क्रीन लगाइए। मैंने इसके ऊपर सनस्क्रीन लगा रखी है at this point of time. आप चाहें तो अगर आप you know face powder का इस्तेमाल करते हैं आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, absolutely no problem. But the kind of freshness that you are going to feel on your face and your hands wherever you are using it, गजब, मतलब गजब, बहुत बहुत पतला है ये। ये देखिए ऐसा लिक्विड सा है बट मैजिक मैजिक है। तो आई वुड इंसिस्ट कि आप एक बार इसको बनाकर डेफिनेटली देखिए। सो आंसरिंग फ्यू क्वेश्चंस, क्या हम किसी एक प्रोडक्ट को स्किप कर सकते हैं? देखिए बिल्कुल, अगर आपको लगता है कि, अ, यू नो, अ, फेनुग्रीक आपको शायद सूट ना करे, गर्म होती है तासीर, आप स्किप कर सकते हैं। बट बिलीव मी, एक एक चीज़ जो मैंने यहाँ पर इस्तेमाल की है वो सभी अपने आप में दिग्गज हैं स्किन के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप स्किप ना करें और इस ब्लेंड को एग्जैक्टली ऐसे यूज़ करें तो बहुत ही प्यारा रिजल्ट है। मैं खुद इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरी फैमिली इस्तेमाल कर रही है and we are really positive about it. तो आप इसको ऐसे ही ट्राई कीजिए। However, however if you are really sceptical कि भैया नहीं सूट करेगी वो चीज़, तो आप स्किप कर दीजिए एंड हमारे साथ भी शेयर कीजिए कि ये हमने स्किप किया और आपके लिए रिजल्ट्स कैसे रहे। शेल्फ लाइफ कितनी है? देखिए मैंने इस क्रीम को बनाया था एक हफ्ते पहले, एक हफ्ता हो चुका है। ना तो मैंने इसको अंदर रेफ्रिजरेट किया है, ना कुछ, ये बाहर ही है एंड, uh, ना तो खुशबू बदली है ना consistency, it is absolutely fine. मैं देखूंगी अगर स्मेल में कोई चेंज आता है, कंसिस्टेंसी में चेंज आता है तो आई विल रेफ्रिजरेट। लेकिन अगर आप कोई ऐसी जगह रहते हैं जहाँ बहुत गर्मी है, आई वुड इंसिस्ट कि आप इसको रेफ्रिजरेट ही कीजिए। फिर ख़राब होता है तो फिर मन भी ख़राब हो जाता है ना। सो प्लीज़ कोई रिस्क मत लीजिए, रेफ्रिजरेट कीजिए। वैसे आई एम प्रिटी श्योर कि तीन से चार हफ्ते इसको कुछ नहीं होने वाला और तब तक ये पूरा भी हो जाएगा। क्या कोई साइड इफेक्ट्स हैं? देखिए not of anything that I can point. मेरे फैमिली में हर स्किन टाइप है, ड्राई है, ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, सबको बहुत पसंद आया है और किसी ने कोई साइड इफेक्ट मेंशन नहीं किया है। Everybody is really happy, so you can definitely give it a try. Individually तो देखिए सारे के सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो स्किन के लिए बहुत ही कमाल के हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि इस ब्लेंड की वजह से शायद आपको you know some people are very sceptical, तो पैच टेस्ट ले लीजिए, कोई नुकसान नहीं है आपको। एक हल्का सा पैच टेस्ट यहाँ पर लेकर देखिए, अगर कोई इचनेस, रेडनेस, dryness नहीं होती है, गो फॉर इट, बहुत ही कमाल का मॉइस्चराइजर है। क्या टीनेजर्स इसका इस्तेमाल कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, खुशी खुशी कर सकते हैं। ये तो और बेहतर है आप लोगों के लिए। ये आपकी स्किन को नेचुरली यू नो बहुत अच्छे से रेजुविनेट करता है। कोई एक्सटर्नल यू नो पता नहीं क्या क्या केमिकल्स होते हैं, वो आपकी स्किन के कॉन्टैक्ट में नहीं आएंगे, स्किन कभी परेशान होगी नहीं। So I tried my best to cover all the questions. अगर अभी भी कुछ रह जाता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली पूछ सकते हैं। I will be there to answer all of them. मैं आशा करती हूँ मेरी ये प्रेजेंटेशन, ये वीडियो, ये क्रीम आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वापस आके हम सबके साथ अपने रिजल्ट्स शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वो सभी लोग जो अपने रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर कर रहे हैं, who are feeling confident to share it with me and you know you are sending your pictures and your experiences, it is empowering, it is really empowering. Thank you so very much. I appreciate each one of my beautiful people out there. I am so proud of you and thank you for being a part of Preityprerna. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for you. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और इस क्रीम को प्रिपेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड हाँ, मुझे टैग भी कर सकते हैं कि आपने प्रिपेयर किया।